अंकार मेरे पने की दिवारें लेकर प्रसन्न होता है मान पाने के गर्व के साथ उसका परिचे बनता है मत्वक आंक्षा बढ़ाता है चाहना बढ़ाता है धन मान भोग भोग कर सुकी रहना चाहता है सनमान की निरंतर वृद्धी में लगा रहना चाहता है अंधी पकड बढ़ाता चला जाता है जानता है कि अंधी पकड के कारण भार है लेकिन वो भार छुरना नहीं चाहता है भार रहते हुए निरभार होना चाहता है दुख का सामान लेते हुए भी सुखी रहना चाता है ऐसा बेवकुफ अंकार है मेरे पन के बोज से धर्म की उंचाई को नहीं छू सकता है लेकिन प्रेम धर्म की उंचाई में कोछ छूता है तो क्या प्रेम तो धर्म की उंचाई के साथ एक कर देता है सारे पाप अंकार की परिधी में होते हैं और सारे पुन्य प्रेम की परिधी में होते हैं सारे शुब होते हैं निर्दोष प्रेम से और सारे अशुब होते हैं शुद्र अंकार से धरम और अधरम की व्याख्या क्या? अंकार को सजाने के लिए जो भी किया जाए वो सब अधर्म है और प्रेम स्वरुपर मात्मा में सराबोर होकर जो भी होता है वो सब धर्म है अंकार को विशर्जित करने के रास्ते पे चलना धर्म है और अंकार को सजाने के रास्ते चलना अधर्म है आत्मप्रति कुलानी परिशाम न समाचरेद जो आपको दुख देता है आपको अच्छा नहीं लगता है ऐसा दूसरे से मत वहवार करो प्रेम दूसरे में भी अपने को दिखाता और अंकार अपने वालों में भी संशय रखता है कि कहीं पत्नी जान न ले कहीं पुत्र जान न ले जीवन भर तिजोरियों को समभाला था कुटुम्यों से कपट करके भी अलग जगा पे रखता है अंकार लेकिन लाचार होकर जो जीवन भरती जो रियां संभाली थी सिक्रेट बाते थी अंकार मरते मरते डरता है मौत उसे नहीं डराती लेकिन इन वस्तूं की आसकती है अब ये वस्तू छोड़नी पड़ती इसलिए वो डर रहा है झाल